नमस्कार दर्शकों, YouTube के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं वीडियो लेकर आई हूँ कन्या लगन व मकर राशि के जातकों के लिए मई 2021 का राशिफल। कन्या लगन का ये अर्थ है कि अगर आपकी जन्म कुंडली में जहाँ पहला भाव है जिसको लगन कहते हैं, अगर वहाँ पर छः नंबर का अंक लिखा हुआ है, इसका अर्थ है आपका कन्या लगन है और चंद्रमा आपके पंचम भाव में बैठा है दस नंबर में, इसका अर्थ है आपकी मकर राशि। यानी अगर आपका कन्या लगन व मकर राशि का कॉम्बिनेशन बनता है तो आप ये वीडियो देखकर लाभ उठा सकते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि मई के माह में ग्रहों की क्या स्थिति रहेगी कन्या लगन व मकर राशि के लिए। कन्या लगन की बात करें तो शनि महाराज जो हैं पंचम भाव में भ्रमण कर रहे हैं मकर राशि में, देवगुरु बृहस्पति छठे भाव में हैं कुंभ राशि में, माह के आरंभ में सूर्य व शुक्र की युति अष्टम में होगी और भाग्य भाव में राहु व बुध की युति और दशम भाव में मिथुन राशि के मंगल है। मकर राशि से बात करें तो शनि महाराज लगन पर हैं और देवगुरु बृहस्पति धन भाव में बैठे हैं, सूर्य व शुक्र चौथे भाव में, पंचम भाव में बुध व राहु की युति और तीसरे भाव में मंगल बैठ के लगन पर दृष्टि दे रहे हैं और एकादश भाव में केतु हैं। तो ये तो है ग्रहों की स्थिति कन्या लगन व मकर राशि के लिए। अगर आपका कन्या लगन व मकर राशि का कॉम्बिनेशन बनता है तो मई का माह आपके लिए कैसा जाएगा? मेरा ये मानना है कि अगर आपका कन्या लगन और मकर राशि का कॉम्बिनेशन बनता है तो मई के माह में थोड़ा सा आपको सावधान रहने की आवश्यकता है, विशेषकर व्यापार और जॉब के सिलसिले में। आपके कार्य में अचानक ही कोई बाधा आने का संकेत हॉरोस्कोप दे रहा है, कुंडली इस बात का संकेत दे रही है। अगर आपकी दशाएं भी नेगेटिव हुई तो तो वो बात सही, बिल्कुल सही हो सकती है, लेकिन अगर आपकी दशाएं पॉजिटिव हुई तो काम की बाधा आपको ज़्यादा परेशान नहीं करेगी। लेकिन काम को लेकर सतर्क रहिएगा। आप चाहे जॉब करते हो या व्यापार करते हो, व्यापार में भी आपको किसी प्रकार की कोई परेशानी आने की संभावना बनती है, जॉब में भी। इसलिए मैं आपसे कहूँगी कि सबसे पहले तो आप कन्या लगन और मकर राशि के जातक हैं तो कोशिश करिए कि रोज दिन में एक बार विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ जरूर करें। विष्णु सहस्त्रनाम का जो किताब है उसमें भगवान विष्णु के एक हज़ार नाम दे रखे हैं। आप अगर संस्कृत नहीं पढ़ना चाहते तो भगवान विष्णु के एक हज़ार नाम को सिंपल पढ़ लीजिए, दिन में एक बार कभी भी पढ़ लीजिए जब आपकी इच्छा हो। तो विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करेंगे तो कन्या लगन से आपके लग्नेश बुध बनते हैं और मकर राशि से आपके भाग्येश बुध बनते हैं। तो भगवान विष्णु की उपासना से आपके काम में जो बाधा आ रही है उसकी निराकरण हो जाएगा और व्यापार में भी आपको कोई ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। दूसरी बात, क्योंकि कन्या लगन से गुरु छठे भाव में चल रहा है तो इस बात का संकेत दे रहा है क्योंकि गुरु जब छठे भाव में चलता है तो हेल्थ से जुड़ी प्रॉब्लम देता है, तो यह स्वास्थ्य के लिए चिंता का विषय है।
इसलिए अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखिए। अगर आप कोई पुरानी बीमारी से पीड़ित हैं तो सजग हो जाइए। और क्योंकि सप्तमेश छठे भाव में चल रहा है तो दाम्पत्य जीवन में किसी प्रकार का तनाव या गलतफहमी हो सकती है और सप्तमेश छठे भाव में होने से जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर भी चिंता हो सकती है। अगर आप व्यापार जो करते हैं वो साझेदारी में करते हैं तो उसमें थोड़ी सी सावधानी रखने की ज़रूरत है। पार्टनर से किसी प्रकार का विवाद हो सकता है और क्योंकि पिता का कारक सूर्य अष्टम में चल रहा है, इसलिए अपने पिता के स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखिए। कन्या लगन के संग जो मकर राशि का कॉम्बिनेशन है, मकर राशि का स्वामी शनि तेईस मई से वक्री होने जा रहा है। और शनि के वक्री होने का अर्थ यह है कि शनि जो है अब इसमें द्वादश का इफ़ेक्ट देंगे कि लग्नेश द्वादश चला गया, इसलिए अपने स्वास्थ्य को लेकर कोई लापरवाही बिल्कुल ना करे। पर सबसे बड़ी बात यह है कि कन्या लगन के साथ मकर राशि का कॉम्बिनेशन होने के कारण आपके पास आमदनी का कोई ना कोई ज़रिया बना रहेगा, क्योंकि अगर हम मकर राशि से बात करें तो शनि महाराज की दृष्टि भी दशम भाव पर है और देवगुरु बृहस्पति भी दशम भाव पर बैठे हैं। तो यानी आपके लिए अगर कोई काम का एक रास्ता बंद होता है तो दूसरा रास्ता ऑटोमेटिकली आपके लिए खुल जाएगा। व्यापार में कोई प्रॉब्लम आती है तो हो सकता है आप कोई और दूसरा व्यापार शुरू कर दें, और अगर आपके जॉब में कोई परेशानी आती है तो हो सकता है आपके लिए जॉब का कोई नया ऑप्शन बन जाए। तो इसलिए कोई ज़्यादा परेशानी होने की ज़रूरत नहीं है। कन्या लगन और मकर राशि के लिए पैंतालीस परसेंट तक गोचर सही है। आप बस दिन में एक बार नियमित रूप से विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें। मार्केट से विष्णु सहस्त्रनाम की किताब मिल जाती है, जिसमें हिंदी में एक हज़ार नाम लिखे हुए हैं भगवान विष्णु के, उनका आप पाठ करिए। सिंपल सा पाठ है, तो आपके काम की सारी बाधाएँ दूर होंगी, आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, परिवार में सुख शांति रहेगी और कोरोना के समय में बिल्कुल बच के चलिए, अपने स्वास्थ्य का बिल्कुल ध्यान रखिए। तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था, आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे जब भी मैं अपनी वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।